नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे University Update YouTube चैनल में। आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, और आज हम बात करेंगे दिल्ली विश्वविद्यालय में हॉस्टल के ADMISSION PROCESS पर। कैसे आपको हॉस्टल में एडमिशन मिलता है, क्या उसकी रिक्वायरमेंट होती है, क्या एलिजिबिलिटी होती है, और कैसे और किन स्टूडेंट्स को एडमिट, जो एडमिट है हॉस्टल, हॉस्टल्स में कैसे होते हैं, कैसे मिलता है, पूरा हम बेसिक से बात करेंगे। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और दिल्ली विश्वविद्यालय के सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स को पाना चाहते हैं, चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको दिल्ली विश्वविद्यालय की सभी important updates time to time मिलती रहती हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम दिल्ली विश्वविद्यालय में एडमिशन किनको मिलता है हॉस्टल में। सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूँ, आप सभी जो हैं अदर स्टेट्स के होने चाहिए, मतलब दिल्ली के नहीं होने चाहिए, समझ गए। अगर आपको हॉस्टल लेना है तो अदर स्टेट से होने चाहिए। जितनी दूरी पे आपका घर होगा उतनी ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है आपको हॉस्टल मिलने की। दूसरा, अगर आप किसी रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो और अच्छा हो जाता है आपको एडमिशन हॉस्टल में मिलने में। फिर हम बात करेंगे आपके जो ग्रेजुएशन के मार्क्स हैं। ग्रेजुएशन के मार्क्स हैं बहुत ज़्यादा मायने करते हैं आपके हॉस्टल एडमिशन पर। हॉस्टल एडमिशन में अगर आपको लेना है तो एक मेरिट बनाई जाती है, जिसमें कि आपके एंट्रेंस के मार्क्स भी देखे जाते हैं और उनके ग्रेजुएशन के मार्क्स भी देखे जाते हैं। उसके अकॉर्डिंग आपको हॉस्टल में एडमिशन दिया जाता है। जिसके जितने मार्क्स होते हैं उतना ही उनको अच्छा हॉस्टल मिलता है। और हॉस्टल की फ़ीस, बहुत ज़्यादा डाउट होंगे कि हॉस्टल की फ़ीस कितनी होती है। हॉस्टल की फ़ीस देखा जाए तो तीस से चालीस हज़ार रहती है, समझ गए, तीस से चालीस हज़ार रहती है पर, पर ईयर, समझ गए। बाकी हर हॉस्टल की अलग अलग फ़ीस है, किसी में कम है किसी में ज़्यादा भी है, समझ गए। ये तीस से चालीस हज़ार जो है मैंने एक एवरेज बता दिया आपका। बाकी आप अगर आप कहीं रूम लेके रहते हैं तो आपको थोड़ा कम भी हो सकता है, थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है। पर जो यहाँ की जो फ़ीस देखी जा रही है, मतलब तीस से चालीस हज़ार आप सभी मान सकते हैं कितनी फ़ीस आती है कम से कम, समझ गए। बाकी कहाँ कहीं ज़्यादा भी है कहीं कम भी है, एक ये नॉर्मल फ़ीस है, समझ गए। फ़ीस का भी मैंने आपको क्लियर कर दिया। एंट्रेंस जो आप एम ए में एडमिशन लेते हैं या ग्रेजुएशन में एडमिशन लेंगे हॉस्टल में, तो ग्रेजुएशन में आपके ट्वेल्थ के मार्क्स देखे जाएंगे। ट्वेल्थ के में आप जितने अच्छे आपके मार्क्स होंगे उस हिसाब से आपको हॉस्टल प्रोवाइड होगा। अगर आप एम ए में ले रहे हैं या पी जी में एडमिशन ले रहे हैं या पी एच डी में ले रहे हैं, जैसे आप पी जी में लेंगे एडमिशन तो आपके ग्रेजुएशन के मार्क्स देखे जाएंगे और आपके जो एंट्रेंस आपने दिया है उस कोर्स में, एंट्रेंस में देखा जाएगा कि आपके कितने मार्क्स हैं और सीटें देखी जाती हैं कि आपके कोर्स में कितनी सीटें हैं। जैसे कि आपका एम ए हिंदी कोर्स है, एम ए हिंदी में हमारे हॉस्टल में दस सीटें हैं, तो दस सीटें आपको अगर प्रोवाइड करनी है तो उसमें से भी कैटेगरी वाइज होता है। तीन चार सीटें जनरल की, दो सीटें, तीन सीटें ओ बी सी की, दो एस सी की, एक एस टी की, एक पी डब्ल्यू डी की, ऐसे आपकी जो है सीटें बनाई जाती हैं। तो उसमें भी क्या होता है, आपके जितने अच्छे मार्क्स होते हैं, जितना अच्छा जो बच्चा है कैटेगरी वाइज अपने ऊपर है, उसको मतलब हॉस्टल दिया जाता है।
समझ गए? आपकी कैटेगरी भी अच्छी होनी चाहिए। देखिए कैटेगरी से भी मायने रखता है कि कैटेगरी से भी यहाँ पर जो है हॉस्टल में होता है। थोड़े नंबर कम भी होंगे अगर आपकी कैटेगरी ठीक होगी, कैटेगरी है अगर आप S C S T O B C कुछ भी है तो उसके अकॉर्डिंग आपको नंबर जो है मिल जाता है। नंबर बढ़िया होने चाहिए आपके, आप रैंकर्स होने चाहिए। कहने का मतलब है आप जो है अपने जिस भी कोर्स में आप ले रहे हैं टॉपर्स होना चाहिए, समझ गए? और टॉपर्स नहीं भी हो तो आप सीट भी है तो आपको एडमिशन मिल जाएगा। दो कैंपस हैं हमारे दिल्ली विश्वविद्यालय में, एक है नॉर्थ कैंपस, एक है साउथ कैंपस। दोनों के ही हॉस्टल्स अलग अलग हैं, दोनों की ही जो फैसिलिटीज़ हैं वो अलग अलग हैं और इनकी रिक्वायरमेंट जो है वो रिक्वायरमेंट जो, जो आपका पूछते हैं रिक्वायरमेंट में कोई भी जो जो मांगते हैं फैसिलिटीज़ जो भी हैं सभी सेम है, जो कोई ज़्यादा नहीं है। फैसिलिटीज़ की बात करें तो आपको रूम देंगे, रूम के साथ साथ आपको टेबल चेयर बेड ये सभी मिलेगा, अलमारी मिलेगी और आपको खाने पीने की सारी व्यवस्था होगी। कहीं कहीं पे आपको जो है जिम फैसिलिटीज़ भी मिलती हैं और बाकी तो नॉर्मल जो भी हॉस्टल्स में रहता है वो सभी मिलेगा आपको, समझ गए? पार्किंग आपको मिलेगा, पार्किंग के साथ साथ आपको लाइब्रेरी भी मिलेगी, फ्री वाईफाई भी मिलेगा, ये जो भी चीज़ें हैं वो सब आपको मिलती हैं, समझ गए? कहीं कहीं पे लॉन्ड्री की भी सुविधा आपको उपलब्ध हो जाती है और जो वॉशिंग मशीन है वो भी कहीं कहीं मिल जाती है, प्रेस के लिए भी मिल जाता है। तो मतलब हर जगह अलग है और हर जगह फ़ीस की भी जो है अलग अलग है। थोड़ा आप नीचे जाएंगे तो आपको वहाँ पे थोड़ा कम फैसिलिटीज़ मिलेंगी, ज़्यादा अच्छे में जाएंगे तो आपको अच्छी फैसिलिटीज़ मिलेंगी। खाने की बात करें तो खाने का भी ऐसा ही है, अच्छे से अच्छे में जाएंगे आप हॉस्टल में तो आपको खाना एकदम बढ़िया से बढ़िया मिलेगा, फिर वहाँ पे आपकी फ़ीस भी ज़्यादा हो जाएगी। थोड़ा आप नीचे आएंगे तो वहाँ पे आपकी फ़ीस भी नॉर्मली रहेगी, फिर, फिर खाने पीने में मतलब खाना ठीक रहता है, खाने के मतलब दोनों में कंपेरिजन देख खाना ठीक रहता है, वहाँ थोड़ा हाई क्वालिटी का हो जाता है, थोड़ा वहाँ पे थोड़ा नॉर्मल खाना रहेगा, वहाँ थोड़ा ज़्यादा ही मतलब सातों दिन मतलब कुछ अलग ही अलग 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 बन रहा है, वहाँ थोड़ा नॉर्मल नॉर्मल चल रहा है। और फैसिलिटीज़ देखी जाए, साफ़ सफाई साफ़ सफाई देखी जाए और रूम का स्ट्रक्चर देखा जाए, सब कुछ मतलब नॉर्मल रहता है। जैसी आपकी फ़ीस होगी और जैसा आपका हॉस्टल होगा उसके अकॉर्डिंग ही आपका सब चीज़ देखा जाता है, समझ गए? ये सभी बातें होती हैं हॉस्टल एडमिशन के लिए। और हॉस्टल में अगर आप एडमिशन ले रहे हैं तो आपको एंट्रेंस में अच्छे नंबर लाने पड़ेंगे। तो जो भी इस समय भी एंट्रेंस होने वाले हैं सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस में, वो जो भी स्टूडेंट देंगे वो अच्छे से अपना तैयारी करेंगे, अच्छे से नंबर लाएंगे, तभी आपको एडमिशन मिलेगा हॉस्टल्स में। ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है हॉस्टल का मैंने आपको बता दिया। इसके अकॉर्डिंग कोई भी और डाउट रह जाता है अगर तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो और बना दूंगा हॉस्टल प्रोसेस के ऊपर कि क्या हॉस्टल का प्रोसेस है और जो आप समझना चाहते हैं, समझ गए। बाकी जो भी जो डाउट है वो मैंने सभी इसके अंदर वीडियो में क्लियर किए हैं, समझ गए। अगर आपका कोई डाउट हो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।